Hello everyone, welcome back to my channel Current Exam Cracker. तो आज जो हम लोग सेशन कर रहे हैं वो सेशन का नाम क्या होगा, कौन से टॉपिक, तो ये index 2024 के ऊपर current affairs होगा, ग्लोबल इंडेक्स। यहाँ पे क्या करने वाले हम लोग, इंडिया का रैंक देखेंगे वेरियस इंडेक्स में जो इंपॉर्टेंट होगा एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि हमारा टारगेट तो एग्जाम ही है, तो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू जितना भी एग्जाम के ओरिएंटेड क्वेश्चंस होगा वो हम लोग करेंगे यहाँ पे, ठीक है। तो अपकमिंग सभी एग्जाम्स के लिए क्वेश्चन इंपॉर्टेंट होगा, यहाँ के जितने सारे देंगे। यहाँ पे क्या क्या करेंगे, इंडिया के रैंक देखेंगे, टॉप कंट्रीज देखेंगे, कौन इसको पब्लिश करता है वो देखेंगे। तो ये इंपॉर्टेंट स्पेशली एसएससी के जो टीसीएस जो कराता है ना, टीसीएस जो एग्जाम कराता है उसमें सबसे ज्यादा पूछे जाने वाली ये पैटर्न है इंडेक्स है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं कौन से कौन से इंडेक्स में इंडिया का रैंक क्या होगा, कौन से पब्लिश हुआ है, किसने पब्लिश किया है, टॉप रैंक कंट्री कौन है, तो सभी यहाँ पे देखने वाले, ठीक है। तो जितने भी इस सब्सक्राइब नहीं किया जाके तो अब भी सब्सक्राइब कर दो, बेल आइकन को दबा के रख दो, क्योंकि जब भी वीडियो डाले आपके पास तुरंत ही नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। तो चलो, तो फर्स्ट क्वेश्चन इंडेक्स के बारे में देखो। फर्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, What is the rank of India in the Global Hunger Index 2021? Very very important. Exam में पूछे जा, एसएससी में तो पूछेगा, ठीक है, टीसीएस के पैटर्न के क्वेश्चन में सबसे ज्यादा पूछे जाने वाले हैं ये ग्लोबल हंगर इंडेक्स। तो इंडिया का रैंक अभी जो है ये होगा 105th आया है 2024 में। 2024 का देखने के लिए कुछ नहीं होगा, प्रीवियस का ज्यादा पूछता है, ठीक है। तो प्रीवियस 2023 में क्या है, 2023 में हो जाएगा 111th, 2022 में देख लेते हैं, 2022 में हो जाएगा 107th and 2021 में, 2021 में होगा 101st रैंक। नाउ इसको रिलीज कौन करता है, रिलीज करता है वर्ल्ड हंगर हेल्प एंड जो जर्मनी का है, एंड कंसर्न वर्ल्ड वाइड जो आयरलैंड का है, ठीक है। एंड टॉप रैंक कंट्री यहाँ पे हो जाएगा जो होगा बेलारूस। चलिए क्वेश्चन नंबर 2 देखो, what is the rank of India in the world press freedom index 2024। तो इंडिया का रैंक क्या है इस बार, 159th रैंक आया है 2024 में। 2023 में क्या था, 2023 में ये पूछा जा सकता है 161st रैंक था। 2022 में क्या रैंक था, 2022 में रैंक था 150th रैंक एंड 2021 में, 2021 एंड 2020 में रैंक था ये 142nd रैंक। तो सभी को दे दिया यहाँ पे, सभी इंपॉर्टेंट होगा, पूछा कोई भी हो सकता है, ओके। चलिए रिलीज कौन करते हैं इसको, रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स रिलीज करता है। एंड फर्स्ट रैंक यहाँ पे टॉप रैंक कंट्री हो जाएगा पहले नॉर्वे, सेकंड पे डेनमार्क, थर्ड पे हो जाएगा स्वीडन, ओके।
चलिए next question, question number 3, what is the rank of India in the world cyber crime index 2024? जो अभी हाल ही में बहुत ही इंपॉर्टेंट है साइबर क्राइम, तो इसमें से इंडिया का रैंक होगा 10th rank पे इंडिया अभी स्थित है। ओके, now top rank जो कंट्री है वो कौन सा है? रशिया टॉप में है, सेकंड पे यूक्रेन हो जाएगा एंड थर्ड में हो जाएगा चाइना। इसको जरूर याद रखना ऐसे रैंक वाइज 1 2 एंड 3। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 4 देखो, what is the rank of India in the world happiness index 2024? ये भी इंपॉर्टेंट है, पूछा जाने वाला एग्जाम में। तो इंडेक्स में 2024 में जो इंडिया का रैंक होगा वो होगा 126th rank आया है। ये रैंक 2023 में भी था, ठीक है, सेम रैंक इंडिया होल्ड कर रहा है अभी। 2022 में क्या था? 2022 में इंडिया का रैंक था 136, 2021 में इंडिया का रैंक था 139th एंड 2020 में इंडिया का रैंक था 144th। तो सब भी दे दिए, कोई भी एग्जाम में पूछा जा सकता है, स्पेशली टीसीएस के द्वारा जो एग्जाम होता है। नाउ इसको रिलीज करता है UN sustainable development solution network and top rank country जो फर्स्ट में होगा वो होगा फिनलैंड। चलिए next question, question number 5, what is the rank of India in the global gender gap index 2024? तो जेंडर गैप इंडेक्स में 24 में इंडिया का जो रैंक आया है वो होगा 129th rank. Okay, and 2023 में क्या रैंक था फिर? 2023 में इंडिया का रैंक था 127th, 2022 में इंडिया का रैंक था 135th एंड 2021 में इंडिया का रैंक था 140th rank. तो ये पे जितना भी है सभी इंपॉर्टेंट होगा एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। इसको रिलीज कौन करता है, पूछे जाने वाला है डब्ल्यू ई एफ मतलब वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम इसको रिलीज करता है एंड टॉप रैंक हो जाएगा यहाँ पे Iceland. Next question, question number 6, what is the rank of India in the human development index 2023? तो ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स 2023 में क्या रैंक होगा? 134th rank आया है ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में, ठीक है। 2022 में रैंक था, 2022 में रैंक था 132nd एंड 2021 में रैंक था 131st। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट होता है ये एच डी आई जो एग्जाम में सबसे ज्यादा पूछे जाने वाले से, ठीक है। इसको रिलीज कौन करता है? रिलीज करता है यूएनडीपी, जिसको बोला जाता है United Nations Development Programme. And first rank country कौन सा होगा यहाँ पे? स्विट्जरलैंड हो जाएगा टॉप रैंक कंट्री। चलिए question number 7, what is the rank of India in the global peace index 2024? तो इसमें इंडिया का रैंक होगा 116th rank, ठीक है, जिनमें से 2022 में रैंक होगा क्या? 2022 में इंडिया का रैंक 135th एंड 2023 में, 2023 में 126th rank था इंडिया का। Now release कौन करता है इसको? रिलीज करता है institute of economics peace, economic and peace IEP and top rank country यहाँ पे होगा आइसलैंड।
चलो क्वेश्चन नंबर 8 देखो क्या बोला गया, what is the rank of India in the, क्या बोला गया यहाँ पे, यहाँ पर रूल होगा, ठीक है, रूल ऑफ लॉ, रील नहीं, यहाँ पर रूल होगा, ठीक है, rule, rule of law index 2024 यहाँ पे हो जाएगा सेवेंटी नाइन्थ रैंक होगा इंडिया का, ठीक है, 24 में। इसको रिलीज कौन करता है, रिलीज करता है world justice report and top rank country यहाँ पे कौन सा होगा, डेनमार्क। ओके चलो next question, question number 9, what is the rank of India in the environmental performance index 2024? जो 24 में रैंक होगा इंडिया का वो होगा 176 रैंक आया है। 2022 में रैंक क्या था, 2022 में रैंक था कितना, ये हो जाएगा 180 रैंक। ये दोनों साल, ये दो साल अंतर ये रिपोर्ट आता है, तो 2023 का कोई रिपोर्ट नहीं है, 2022 में था 180, ठीक है। नाउ इसको कौन रिलीज करता है, रिलीज करता है Yale University and Columbia University. Top rank country यहाँ पे हो जाएगा एस्टोनिया, सेकेंड में लुक्सेमबर्ग एंड थर्ड में हो जाएगा यहाँ पे Germany. Next question, question number 10 देखो, what is the rank of India in the international intellectual property index 2024? तो इसमें क्या रैंक होगा इंडिया का, इसमें रैंक आया है फोर्टी सेकेंड, ठीक है, जो रैंक 2023 में भी था एंड 2022 में फिर क्या था, 2022 में फोर्टी थर्ड रैंक था, ठीक है। इसको रिलीज कौन करता है, रिलीज करता है US chamber of commerce and global chamber of commerce global innovation policy centre, जिसको बोला जाता है जीआईपीसी, एंड फर्स्ट रैंक हो जाएगा यूनाइटेड स्टेट मतलब यूएस। चलो क्वेश्चन नंबर 11 देखो क्या बोला गया यहाँ पे, what is the rank of India in the global innovation index 2024, जिनमें इंडिया का रैंक क्या होगा, इसमें इंडिया का 24 में रैंक आया है थर्टी नाइन्थ रैंक। ओके, 2023 में क्या रैंक था, 2023 में इंडिया का रैंक था फोर्टीथ एंड ये 2022 में भी था। 2021 में क्या था, 2021 में 46 एंड 2020 में रैंक था इंडिया का 48। इसको कौन रिलीज करता है, रिलीज करता है वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी इंडेक्स, जिसको property organisation WIPO, and first rank पे यहाँ पे हो जाएगा स्विट्जरलैंड, जो fourteenth consecutive time top rank पे होल्ड कर रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 12 देखा जाए क्या होगा। क्वेश्चन नंबर 12 बोला है which Indian state has rank top in the sixth state food safety index 2024। तो कौन सा स्टेट होगा, तो ये हो जाएगा केरला। इसको रिलीज कौन करता है, food safety and standard authority of India, जिसको सबको पता होगा एफ एस एस ए आई इसको रिलीज करता है।
Next question 13 number, what is the rank of India in the global AI readiness index 2024? तो इसमें से इंडिया का रैंक क्या होगा? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि एआई से रिलेटेड, एआई अभी बहुत ही हाल ही में बहुत चर्चे में, तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस अभी इंपॉर्टेंट होगा एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो इंडिया का रैंक यहाँ पे हो जाएगा सेवेंटी सेकेंड रैंक। इसको रिलीज कौन करता है? रिलीज करता है International Monetary Fund IMF and top rank country यहाँ पे कौन सा होगा? सिंगापुर यहाँ पे टॉप रैंक होल्ड कर रहा है। Next question 14 number, what is the rank of India in the global fire power military strength index 2024? तो इसमें से इंडिया का रैंक क्या होगा? ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इंडिया का रैंक हो जाएगा 4, जो रैंक 2023 में ही था, ठीक है। 2024 एंड 2023 सेम रैंक इंडिया होल्ड कर रहा है। इसको रिलीज कर रहा है global fire power and top rank हो जाएगा United State, Russia, China and fourth rank पे हो जाएगा इंडिया। इसको जरूर याद रखना, ठीक है। ये 1 2 3 4 ऐसे याद रखना इसको, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 15 देखो, what is the rank of India in the gender inequality index 2022 जो 24 में रिलीज हुआ है। तो इसमें से इंडिया का रैंक क्या होगा? 108 रैंक आया है इंडिया का। ये 2021 में लास्ट निकला था, वो होगा 122 रैंक था। अभी 24 में रैंक है 2022 का, जो होगा 108 रैंक। इसको रिलीज करता है United Nations Development Programme UNDP and top rank country हो जाएगा डेनमार्क। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, which country's passport has become the second cheapest in the passport affordability rankings 2024? तो कौन सा होगा? तो ये हो जाएगा इंडिया का। ओके, ये भी इंपॉर्टेंट है बहुत ही। ओके, चलो नेक्स्ट। अच्छा, इसको टॉप रैंक यहाँ पे क्या हो जाएगा? जो टॉप रैंक पे हो जाएगा यूनाइटेड अरब अमीरात यूएई, यहाँ पे टॉप रैंक कंट्रीज पासपोर्ट हो जाएगा। Next question 17 number, what is the rank of India in the global talent rankings 2024? तो इनमें से इंडिया का रैंक हो जाएगा 24 में 58th रैंक। 2023 में क्या था? 2023 में था 56th रैंक। इसको रिलीज कौन करता है? International Institute for Management Development and ये जो ये जो टॉप रैंक कंट्री हो जाएगा वो हो जाएगा कौन सा? स्विट्जरलैंड यहाँ पे टॉप रैंक पे है। Next question 18 number, what is the rank of India in the corruption perception index 2023 CPI 2020 जो रिलीज हुआ है जनवरी 2024 में? तो इसका रैंक हो जाएगा 93rd rank. Very very important ये भी, ओके, ये भी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होगा। ओके, जैसे कि एसएससी सीजीएल जो होगा ना, CGL TIER-2 में इंपॉर्टेंट होगा ऐसी तरह के क्वेश्चन इंडेक्स रिलेटेड। नाउ 2021 में क्या था? 2021 में था 85th एंड 2020 में था 86th रैंक। इसको रिलीज करता है कौन सा? Transparency International TI and top rank पे यहाँ पे हो जाएगा डेनमार्क।
चलो next question 19 number, which country has become the world second largest emitter of nitrous oxide N2O, जिसको बोला जाता है, इसको लाफिंग गैस भी बोला जाता है। तो यहाँ पे कौन सा होगा? यहाँ पर हो जाएगा सेकेंड रैंक पे कौन सा? इंडिया। फर्स्ट में कौन सा होगा? फर्स्ट में हो जाएगा चाइना। थर्ड में कौन सा होगा? थर्ड में हो जाएगा यूनाइटेड स्टेट्स एंड फोर्थ में हो जाएगा यहाँ पे कौन सा? ब्राजील। ठीक है, सभी यहाँ पे इंपॉर्टेंट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन 20 नंबर देखो, what is the rank of India in the global energy transition index 2023? तो कौन सा रैंक होगा 23 में इंडिया का? इंडिया का रैंक था यहाँ पे सिक्सटी सेवेंथ रैंक। ओके, 21 में जो निकला था 2021 में क्या था? एटी सेवेंथ एंड 2020 में एंड 2020 में जो रैंक था सेवेंटी फोर्थ रैंक था। इसको रिलीज कौन करता है? World economic forum W E F and toll जो फर्स्ट रैंक पे कंट्री होगा वो हो जाएगा Sweden. Next question, what is the rank of India in the global economic freedom index 2023? Very very important, पूछे जाने वाला से, ठीक है, टीसीएस के एग्जाम में पूछा जाता है एसएससी का, ठीक है। जो रेलवेज भी आ रहा है, रेलवेज के लिए भी इंपॉर्टेंट होगा, आरआरबी एनटीपीसी बोलो, एएलपी बोलो, टेक्नीशियन का एग्जाम बोलो, जेई बोलो, सभी में जो जीके से क्वेश्चन होता है, करंट अफेयर्स से होता है, तो वहां पे पूछा जाने वाला क्वेश्चन होता है ये। नाउ यहाँ पे रैंक क्या हो जाएगा? रैंक हो जाएगा यहाँ पे 121st रैंक। 2023 में क्या रैंक था? 2023 में रैंक था ये, एंड 2021 में भी सेम रैंक था। ओके, 2022 में क्या रैंक था? 2022 में रैंक था थर्टी फर्स्ट एंड 2020 में रैंक था यहाँ पे हंड्रेड फिफ्थ रैंक। इसको रिलीज कौन करता है? Fraser Institute Canada. And first rank पे कौन सा कंट्री होगा? सिंगापुर एक यहाँ पे फर्स्ट रैंक होल्डर हो जाएगा। Next question, what is the rank of India in the climate change performance index CCPI 2023? Last year का रैंक है ये। तो इंडिया का रैंक क्या हो जाएगा यहाँ पे? इंडिया का रैंक हो जाएगा सेवेंथ रैंक इंडिया होल्ड कर रहा था। 2021 में ये पहले जो निकला था वो होगा टेंथ रैंक पे था। इसको कौन रिलीज करता है? इसको रिलीज करता है जर्मन वॉच। ठीक है, तो यहाँ पे जितने सारे जो इंडेक्स के बारे में दिए ये सभी बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, स्पेशली एसएससी का एग्जाम जो सीजीएल बोलो, सीजीएल का टायर 2 होने वाला है, रेलवेज का, रेलवेज का जो एग्जाम होने वाला है आरआरबी का, ठीक है, जो एएलपी बोलो, ठीक है, एनटीपीसी बोलो, सभी जो एग्जाम होने वाला है, टेक्नीशियन का बोलो, टेक का जो एग्जाम बोलो, सभी।